जैन साथियों साथियों, यदि आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, यानी कि कोई भी आप चाहे भले प्लॉट खरीद रहे हैं साथियों, ठीक है, या आप कोई मकान खरीद रहे हैं या आप कोई कृषि की ज़मीन खरीद रहे हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो है, जो सरकारें भी कहती हैं कि भाई अगर आपने फर्जी गलत खरीद लिया, धोखाधड़ी हो गई तो हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। तो धोखाधड़ी से कैसे बचें और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देखें जिससे फर्जी ज़मीन का पता लगा सकें और धोखाधड़ी से बच सकें। तो मैंने यहाँ पे चार डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मैंने आपको बताए हैं। कौन-कौन से चार डॉक्यूमेंट्स, one two three four, ठीक है। ये कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप मांगें, ठीक है, और फिर डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कैसे करें, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा, ठीक है साथियों, क्योंकि इनके बिना जो है आप पता नहीं लगा सकते इसमें कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, मालिकाना किसका है, डबल रजिस्ट्री तो नहीं, सारी चीज़ें आप पता लगा सकते हैं, ठीक है साथियों। चलिए टॉपिक शुरू करते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यदि आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं, ठीक है, तो ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथियों सबसे पहले जो आपको मांगना है वो मांगना है रजिस्ट्री, आपको लेना है, ठीक है, कि भाई आपने जो ज़मीन की है रजिस्ट्री। अब ये नॉर्मल बात हो गई, आप कहेंगे कि इसमें नया का, भाई इसमें नया ये है कि आपने रजिस्ट्री तो मांग ली, लेकिन ये रजिस्ट्री वेरिफिकेशन कराना है कि ये रजिस्ट्री जो है, ठीक है, ये रजिस्ट्री नंबर जो है, इसके अनुसार ये रजिस्ट्री जो है वो रजिस्ट्री ऑफिस में दर्ज है कि नहीं, और इसमें जो कृषि लिखा है, जो क्षेत्रफल लिखा है, वो उतना ही है कि नहीं, उसमें क्रेता और विक्रेता जो दिखाए रहे हैं क्या वह रजिस्ट्री ऑफिस में वही दर्ज है कि नहीं, ठीक है। ये वाली जो प्रति होती है, ये जो भी विक्रेता है उसके पास रहती है, तो हो सकता है वो फोटो चेंज कर दे, नाम चेंज कर दे, इसलिए ये रजिस्ट्री आपको वेरीफाई करनी है कि ये वास्तव में सही है कि नहीं है, ठीक है। तो वेरीफाई करने के दो तरीके, या तो आप रजिस्ट्री ऑफिस जाइए या आप किसी एडवोकेट से आप करवा सकते हैं, ठीक है। या मैं एक चीज़ और आपको साथियों बता दूं, यदि आप उत्तर प्रदेश से हैं, ठीक है, और आप कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, कोई रजिस्ट्री आप दिखवाना चाह रहे हैं, कोई खतौनी आप दिखवाना चाह रहे हैं, आप ये दिखवाना चाहते हैं कहीं डबल रजिस्ट्री तो नहीं हुई, तो ये मेरे द्वारा भी दिखवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, फीस पे करके आप ये सुविधा ले सकते हैं साथियों, ठीक है। देखिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्री लेनी है कि भाई इसकी रजिस्ट्री दे दीजिए, और रजिस्ट्री, रजिस्ट्री के साथ साथ आपको सत्यापन करना है कि सही है कि नहीं है। ये सारी प्रविष्टियां, फोटो, क्रेता, विक्रेता, जगह, कितना क्षेत्रफल, ये सही है कि नहीं है, पहली चीज ये चेक कर ली, ठीक है। दूसरा आपको लेना है साथियों खतौनी उसका, ठीक है। यदि आप उत्तर प्रदेश से खरीद रहे हैं, कहीं से भी खरीद रहे हैं, तो खतौनी जमाबंदी भी खरीदना है। अब जो नाम रजिस्ट्री में है क्या उसने दाखिल खारिज करवाया है कि नहीं, ये आपको चेक करना है, ठीक है। दूसरी बात, ये श्रेणी नंबर एक की जमीन है कि दो की है कि तीन की है, ठीक है साथियों। उसके बाद कोई निरस्ती का आदेश तो नहीं चढ़ा, उसके बाद दाखिल खारिज है कि नहीं है, उसके बाद कितना क्षेत्रफल है, ठीक है, जमीन संक्रमणीय भूमिधर है, ट्रांसफरेबल राइट वाली है कि गैर ट्रांसफरेबल राइट वाली है, ठीक है, कोई बंधक का आदेश तो नहीं चढ़ा। ये सब चीजें आपको खतौनी में देखनी है कि खतौनी सही है कि नहीं, ठीक है।
अब कई बार क्या होता है साथियों कि आपको कोई रजिस्ट्री भी दिखा देगा और खतौनी भी दिखा देगा। रजिस्ट्री में उसका नाम होगा, खतौनी में नाम होगा, लेकिन साथियों फिर भी आपके साथ एक फ्रॉड हो सकता है, वो हो सकता है साथियों डबल रजिस्ट्री। फिर भी आपने जांच ली है फिर भी, ठीक है ना। अब आप कहेंगे तो सर ये कैसे पता लगाएं, ठीक है, ये पता लगाना पड़ेगा, थोड़ा मुश्किल होगा। ये दो तरीके से आप पता लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमने कोई ज़मीन खरीदी थी 2022 में, ठीक है श्रीमान जी। अब मैंने क्या किया, मैंने रजिस्ट्री कराई, रजिस्ट्री से दाखिल खारिज भी करा लिया और मैंने ये बेच भी दी सी व्यक्ति को, ठीक है। लेकिन उसने रजिस्ट्री करा ली, अपने पास रख ली और उसने कब्जा भी ले लिया, लेकिन उसने दाखिल खारिज नहीं कराया, खतौनी पे मेरा नाम आ रहा है, ठीक है, मेरा नाम आ रहा है। अब क्या किया मैंने 2023 में बेईमान किस्म का आदमी हूँ या मान लीजिए मेरे बच्चे हैं, तो उन्होंने क्या किया, ये खतौनी फिर से निकलवाई, ठीक है, ये रजिस्ट्री भी रजिस्ट्री ऑफिस से निकलवा ली दोबारा, ठीक है, मिल जाएगी भाई। अब मैंने फिर आपको दिखाई, ये खतौनी देखी, रजिस्ट्री देखी, आपने खरीद ली, लेकिन ये ये ज़मीन मैं सी को बेच चुका हूँ। सवाल आता है कि पता कैसे लगाएं, तो साथियों पता ऐसे लगाएंगे, रजिस्ट्री वाली वेबसाइट पे देखें जाएंगे कितनी रजिस्ट्रियाँ गाते में हुई हैं, ठीक है। दूसरी बार रजिस्ट्री ऑफिस से पता लगाएं। दूसरी बात, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि 2017 से अगर कोई रजिस्ट्री तो नहीं हुई तो ये मेरे द्वारा भी पता लगाया लगाया जा सकता है, डबल रजिस्ट्री हुई कि नहीं हुई, ये फ्रॉड भी आप पता लगा सकते हैं, इसकी जानकारी ले सकते हैं हमारे द्वारा। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। आपको खतौनी देख ली, ज़मीन की रजिस्ट्री देख ली, पता भी कर लिया ये क्या है, ठीक है। अब साथियों नेक्स्ट आता है, वो आता है नक्शा। क्या आपको नक्शा भी देखना? अब आप कहेंगे सर नक्शा में क्या देखना है? नक्शा में साथियों ये देखना है कि ये कोई रोड है, आप गाटा संख्या तिहत्तर में खरीद रहे हो, ठीक है, ये रहा तिहत्तर, ठीक है। और जैसे साथियों में फिर से थोड़ा गलत हो गया, इससे आप समझ नहीं पाएंगे, थोड़ा मैं फिर कोशिश कर रहा हूं। देखिए मान लीजिए ये कोई रोड है, ये गाटा संख्या 73 है, ठीक है, इसके पीछे गाटा संख्या 74 है। अब मैं आपसे आया, मैंने यहाँ पे सड़क पे खड़े करके आपको दिखाया, ये 74 में मैं आपको बेच रहा हूँ, लेकिन ये है 73। अब आप, मैंने 74 बोल दिया तो आप, आपको मानना पड़ेगा। इसलिए आप नक्शा निकलवाएं कि भैया ये जो बता रहा है 73 में बेच रहा हूँ, 73 यहाँ पे है कि यहाँ पे, 74 कहाँ पे। जैसे ही आप नक्शा देखोगे पता चल जाएगा रोड पे नक्शा 74 यहाँ पे, तो आप कहेंगे आप हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं, 74 तो यहाँ पे है, आप फ्रॉड से बच जाएंगे, ठीक है ना। साथियों सबसे ज़्यादा जो फ्रॉड हो रहा है वो हो रहा है ज़मीन खरीदने में, ज़मीन की रजिस्ट्रियों में, और सरकार की किसी भी कानून की कोई जिम्मेदारी नहीं होती है, क्योंकि ये आपका दायित्व है कि आप किसी अधिवक्ता से आप अपने पहले तो पूरे डॉक्यूमेंट्स निकलवाएं, ठीक है, फिर किसी अधिवक्ता से आप चेक करवाएं कि ये सही है कि नहीं, या मान लीजिए जो जानकार व्यक्ति है, आप खुद जानकार हैं तो चेक करें, वेरिफिकेशन करें कि ये सही है कि नहीं, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई फ्रॉड हो गया तो आपकी जिम्मेदारी होगी ये, ठीक है। उसके बाद साथियों एक चीज़ और होती है, वो मैं आपको बता दूं। उसके बाद होता है आकार पत्र।
ठीक है, अब आप कहेंगे आकार पत्र क्या होता है, तो मैं भी आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए ये कोई ज़मीन है साथियों, एक्स प्रॉपर्टी, ठीक है, 2012 में ये तालाब था, मैंने पट्टा करा लिया, या खतौनी में गलत तरीके से लेखपाल को रिश्वत देके या भूल से मेरे नाम आ गया ये एक्स प्रॉपर्टी, ठीक है, मेरा नाम है साथियों ए, मेरे नाम आ गया। अब मैं ये प्रॉपर्टी आपको बेच रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है भाई ये तालाब है, मेरे नाम आ गया, कल से ये कहीं फिर तालाब की भूमि दर्ज होगी, ये ज़मीन चली जा सकती है। तो मैंने क्या किया, मैंने इसकी खतौनी तो मेरे नाम है ही, मैंने इसकी खतौनी निकलवाई और आपके पास आया, बी के पास, देख लीजिए भाई ये मेरी प्रॉपर्टी, आपने देखा खतौनी, वाह ए के नाम प्रॉपर्टी है, सब सही है, आपने खरीद लिया, आप फंस चुके हैं। क्यों फंस चुके हैं? क्योंकि वास्तविकता में ये तालाब था और तालाब की भूमि जो है वो गलत तरीके से मेरे नाम आई थी। तालाब की भूमि या सरकारी ज़मीन, ग्राम सभा की ज़मीन, पट्टे की ज़मीन, चरागाह की ज़मीन किसी के नाम आ ही नहीं सकती, ठीक है। तो मेरे कहना का मतलब है कि कहीं ये ज़मीन सरकारी तो नहीं, कहीं ये ज़मीन भूल से तो इसके नाम नहीं आ गई। इसके लिए यदि आपको देखना है तो साथियों आपको निकलवाना पड़ेगा आकार पत्र 41 एंड 45। मैं एक चीज़ आपको और बता दूं साथियों, यदि आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं, कोई भी प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं आप उत्तर प्रदेश में, ठीक है, और आप उसके डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाहते हैं, उसकी रजिस्ट्री डबल तो नहीं हुई, ये चेक, कई चीज़ें आप चेक करवाना चाहते हैं, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको फीस भी करनी पड़ेगी, ठीक है साथियों। और एक चीज़, यदि आप कोई क्रिमिनल संबंधी सलाह लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं साथियों, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।